नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम जलेबी बनाएँगे एकदम हलवाई स्टाइल में और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है और देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगेगा। ये देखिए हमने बनाया है और चलिए हम बताते हैं कि इसमें कौन-कौन सी सामग्री लगेगी और ये कैसे बनेगा। तो देखिए हमने नींबू ले लिया है और हमने ढाई कप चीनी ले लिया है और जिस कप से हमने चीनी लिया उसी से हमने दो कप मैदा ले लिया है और दही है, थोड़ा सा फूड कलर है और थोड़ा सा हम मीठा सोडा ले लेंगे। तो सबसे पहले हम मैदे को छान लेंगे, कोई भी गुठलियाँ ना रहें। तो ये देखिए मैंने मैदे को छान लिया है और अब हम इसमें मिलाएंगे दही। तो हमने दो कप मैदा लिया था और आधा कप हमने दही लिया है और इसको हम अच्छे से फेंटेंगे। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए अच्छा सा बैटर बनाएंगे। बैटर हमारा बहुत पतला नहीं होना चाहिए और बहुत ही अच्छी कंसिस्टेंसी में मैं अभी आपको बताऊंगी। इतना आटा लगाने के लिए हमने एक कप पानी का इस्तेमाल किया है। तो ये देखिए इस कंसिस्टेंसी में रहना चाहिए, न तो पतला बहुत ज़्यादा रहेगा और न तो बहुत ज़्यादा मोटा रहेगा, लेकिन बहुत ही परफेक्ट कंसिस्टेंसी है ये। तो इसी तरह से आप अच्छे से इसको खूब फेंट दीजिए ताकि इसमें अच्छा सा लम्स तैयार हो। हलवाई लोग तो काफ़ी देर उसको भिगो के खमीर उठाते हैं। तो ये हमारा तैयार हो गया बैटर। हम इसको ढक के कम से कम दस मिनट रख देंगे और तब तक चलिए हम आपको बता देते हैं कि हम एक कोन बना लेते हैं जिससे हम जलेबी बनाएंगे। तो ये हमारा पैकेट था जिसमें हम चना मंगाए थे, तो ये उसको हमने निकाल के चने को और अच्छे से इसको साफ़ करके और साइड से काट के हम इस तरह से कोन बना लेंगे। आप चाहें तो इस तरह से बना के आप जब केक को सजाना होता है तो भी आप सजा सकते हैं, बहुत आसान है। तो इस तरह से हम बना के और इस साइड से हम सेलो टेप से चिपका देंगे। तो अभी हमने थोड़ा सा चिपकाया है ताकि ये इधर उधर ना हो। और अब हम एक लंबा सा सेलो टेप निकालेंगे और इसको हम अच्छे से चिपका देंगे। मेरे पास वाइट वाला नहीं था तो ये जो हम लोग बिजली के तार वगैरह चिपकाते हैं उसी को हमने चिपका दिया है, क्योंकि इस समय हम ख़रीद के भी नहीं ला सकते, तो इसी से काम चलाना पड़ेगा। तो देखिए हमारी कोन बन के तैयार हो गया है। और अगर आप नहीं बना सकते तो इस तरह का ले लीजिए पैकेट और उसमें साइड से कोना काट के और बना लीजिए। तो चलिए अब हम सबसे पहले क्या करते हैं कि चाशनी बनाने को रख देते हैं। तो हमने ढाई कप चीनी लिया था तो हम इसमें दो कप पानी डाल देंगे और इसको हम उबलने के लिए रख देंगे।
और इसको बराबर से चलाते रहेंगे ताकि चीनी हमारा नीचे बैठे नहीं, नहीं तो जल जाएगा। तो इसकी हम चाशनी बना लेंगे। तो इसमें आपको एक तार देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ चाशनी पतली भी नहीं होनी चाहिए। तो चाशनी हमारी अब तैयार हो गई है। जब हमने हाथ से इस तरह से देखा तो हल्का हल्का तार बन रहा था। तो चाशनी हमारी तैयार हो गई। हमने इसमें नींबू गार दिया ताकि हमारे चीनी में क्रिस्टल ना बने। और अब हम इसको थोड़ा सा फेंट लिए हैं। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ऑरेंज कलर डाल देंगे। अगर आप ऐसे खाने के लिए बना रहे हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है कि कलर डालें। कलर हम लोग थोड़ा सा इस्तेमाल इसलिए करते हैं ताकि उसका एक अच्छा सा कलर आ जाए, नहीं तो जनरली इसमें कलर नहीं पड़ता है, सिर्फ इमरती में कलर पड़ता है। तो हमने फेंट लिया और अब हम इसमें थोड़ा सा सोडा डाल दिए हैं, वन फोर्थ टीस्पून, और उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर दिए। तो हमारा बैटर अब एकदम रेडी हो गया है। और चलिए अब हम कोन में भर लेते हैं और उसके बाद हम जलेबी बनाएंगे। तो इस तरह से हम कोन में बैटर को भर लेंगे अच्छे से और उसके बाद हम जलेबी बनाएंगे। तो तेल भी हम इधर रख दिए, रख दे रहे हैं, तब तक हमारा गर्म होता रहेगा और उसके बाद हम जलेबी फटाफट बना लेंगे। चाशनी हमारी तैयार है। तो तेल हमारा अब गर्म हो गया है। अब चलिए हम जलेबी बनाते हैं। तो हम थोड़ा सा कोन अपने आवश्यकता अनुसार नीचे से काट दिए हैं और ये देखिए हमारी जलेबी बन के तैयार हो रही है। और मैं आपको दोनों तरह से बता बनाकर बताऊंगी। ये तो सिंपल तरीका है, हम अपने आसानी से अपने लिए बना लेते हैं, लेकिन जिस तरह से हलवाई बनाते हैं मैं आपको वो भी तरीका बताऊंगी। तो अब हम इस तरह से इसको गोल्डन सेक लेंगे दोनों तरफ से ताकि ये कुरकुरा हो जाए। उसके बाद हम इसको सीरे में डालेंगे, चाशनी में। तो दोनों तरफ से हम इस तरह से उलट पलट के इसको हम सेक लेंगे और तेल से निकाल के हम गरम गरम ही सीरे में डाल देंगे। सीरा हमारा ज़्यादा गरम नहीं है क्योंकि हमने इसको पहले बनाया है। तो आप चाहें तो इस तरह से पकड़ के निकाल सकते हैं, नहीं तो अगर आपके पास ये चिमटा हो पकड़ने वाला तो इस तरह से पकड़ के और आप तुरंत सीरे में उसको डाल दीजिए। तो अभी मैं दिखाती हूँ आपको कि मैंने यहाँ से निकाला है तो तुरंत उसको हम सीरे में डाल दिए हैं। लेकिन पहले हमारा तेल गर्म है, मैं इस तरह से बना लेती हूँ। देखिए इस तरह से हलवाई लोग बनाते हैं लंबे लंबे लच्छे। तो अब इसको भी हम इसी तरह से दोनों तरफ गोल्डन सेक लेंगे और उसके बाद ये देखिए हमने चाशनी में डाल दिया है और तब तक वो चाशनी अपना ऑब्जॉर्ब करेगा और इसको हम तब तक गोल्डन सेक लेंगे।
और ये भी जब सिक जाएगा तो हम इसको भी निकाल के उसी चाशनी में डाल देंगे। यकीन मानिए एकदम ये परफेक्ट बनेगा जिस तरह से हलवाई बनाते हैं। वो तो भिगो के और खमीर उठाते हैं, लेकिन अगर आपको इंस्टेंट बनाना है तो आप इस तरह से बनाइए और बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि आपने घर पे बनाया है। तो हमने उसको भी निकाल दिया, गोल्डन हो गया। और अब मैं पहले की तरह फिर से सिंगल सिंगल जलेबी बना रही हूँ। तो आपकी मर्ज़ी है, आप जिस तरह से बनाना चाहें उस तरह से बना लेते सकते हैं। मैंने दोनों तरीका आपको बता दिया है। और इसको भी हम गोल्डन अच्छे से सेंक लेंगे और उसके बाद चाशनी में डाल देंगे। तो ये देखिए जो हमने चाशनी में पहले डाल के रखा था उसको हम इस जाली में निकाल देंगे ताकि हमारा जो एक्स्ट्रा सीरा है वो वापस उसी बर्तन में गिर जाएगा। और नीचे सीरा खाली हो गया तो मैं जो और जलेबियाँ निकालूँगी उसको उसमें डाल दूँगी। तो इस तरह से हमारे जलेबी ये भी तैयार होती रहेगी और उसका एक्स्ट्रा सीरा भी निकल जाएगा। तो हमने इस तरह से सारी जलेबियों को बना लिया है और चलिए अब हम प्लेट में सर्व कर देते हैं। ये लंबी वाली है जो हमने बनाया था और ये ऊपर से हमने जो सिंगल सिंगल बनाया है, ये देखिए सीरा भी कितना अच्छे से पिया है। ये देखिए दोनों तरीका हमने बता दिया है। अब आपकी मर्ज़ी है, आप जैसा बनाना चाहें बना सकते हैं। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। और जो बगल में घंटी के निशान है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। घर में रहिए।